आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमारी वीडियो को देखते हैं लाइक कर रहे हैं और कमेंट कर रहे हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है इससे एक उर्जा मिलती है कि मेरी बातें आप सुन रहे हैं आपको अच्छी लग रहे हैं तो देखिए हम बेवारिक मुद्दो पर वीडियो बनाते हैं और जैसा मेरी वीडियो मोटिवेशन वाली नहीं होती है मैं वीडियो बेवहारिक बनाता हूं जिससे क्या हो कि हम अपने जीवन में कैसे एक समरस्ता लाएं और जो मानसिक संतुष्टी होनी चाहिए मानसिक सान्ति आए उस तरीके की व लिया है वो यह है कि अंध्विश्वास के चक्कर में आदमी साइको होता चला जा रहा है एक तरीकी को उसकी मांसिक बीमारी होती चली जा रही है इतना अंध्विश्वास में वह बिलीब करने लगेगा करने लग रहा है उदाड की तौर पर आप यह समझो कि बहुत लोगों में होता है जैसे मैं खुद को ले लूँ कि अगर हम किसी चीज को ले करके अंध्विश्वास करने लगे तो उससे होगा क्या कि जो हमारी मांसिक इस्तिती देरे देरे निगेटिव की तरह पढ़ती चली जाती है तो हम सब को अंध्विश्वास से बिल्कुल उसको अपने तो आपने कोई कपड़ा पहना आपने कोई जूता पहना और आप किसी रास्ते से जा रहे हैं और आपका काम बढ़िया हो गया आप बड़े खुस हो गया फिर किसी काम के लिए जा रहे हैं आपने वही सोचोगे कि यार वही कपड़ा मैं पहनूं उसी रास्ते से जाओं औ और फिर लगता है फिर आपका काम अच्छा हो क्या सोचते हो कि यार ये तो कपड़ा और ये रास्ता ये मेरे लिए बड़ा बढ़िया है तो आदमी के मन में क्या होता है एक धारणा बन गई फिर क्या करते हो वही काम करते हो फिर उसी रास्ते का चुनाव करते हो वही कपड आदमी दूसरा कपड़ा पहना जूता पहना दूसरा और किसी और रास्ते से गया उसका काम नहीं हुआ फिर उसके मन में नकारात्मक चीज़ें आ रहे हैं अरे मैंने तो ये कपड़ा पहन लिया मैंने ये सूज पहन लिये मैं इस रास्ते से चला गया तो मेरा काम नहीं हुआ यहीं से होता है आपके अंदर अंद विस्वास का जनम आप कहीं जा रहे हूँ रास्ते में जो है किसी को देख लिये आपका गड़वड गया तो मैंने निकल रहा था मेरे सामने ये आ गया इसलिए मेरा काम गड़वड हो गया कभी बिल्ली ने रास्ता काट दिया कभी किसी ने रास्ता काट दिया तो ये मन में इतनी भ्रांतिया है हो सकता हो इसमें सचाई हो लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर सचाई हो या सचाई ना हो तो इन सब चीजों को लेकर कि आप अपने अंदर अगर निगेटिव थौर्ट्स लाएंगे तो बताइए क्या जीवन चलेगा आप इनी सब चीजों में परिसान रहेंगे बहुत लोग इन सब चीजों में उल्जे हुए है रास्ते में कहीं जाए चौराहे पर तो कहीं कहीं नीबू फिका पड़ा है कहीं मिलचा पड़ा है कोई जा जीवन में आगे बढ़ना है तो इन सब चीजों से दूर जाना पड़ेगा अगर इस अंद्विश्वास को दूर करना है तो आप वही काम करिए उसी काम को बार बार करिए अगर किसी रास्ते में कोई कपड़ा वो रहा है अगर आपके मन में सका गया है तो वही कपड़ा पहनिए उसी रास्ते से जाईए वही जूते पहनिए हां लेकिन ये तब ही संभभ हो पाएगा कि आपको अपने प्रभु पर विश्वास करना पर आपको कोई काम करना है तो एक बार सुबह उठिए और जो भी आपके इस्थ हैं उनको सौंप दीजिए कि प्रभु मैं ये का काम करने जा रहा हूं ये काम करने जा रही हूं बस हमने आपको सौंप दिया है उनको अस्मरण करके आप निकल जाएए आपकी रास्ते में कौन मिल रहा है आप किस रास्ते से जा रहे हैं आप कौन सा कपड़ा पहन के जा रहे हैं आपका सब काम अच्छा होगा और नहीं अच्छा होगा तो आप यह समझो कि आप के लिए था ही नहीं कम से कम आप अंध्य विश्वास के चक्कर में साइको नहीं होंगे इतनी चीज का आपको ध्यान रखना है तो आप इन सब चीजों पर तो विश्वास कर ले रहे हो लेकिन उस प्रभु पर आपको अपने इस्ट पर भरोसा नहीं है तो आप अपने इस्ट के ऊपर एक बार भरोसा कर लिजिए कोई भी काम के शुरुआद करनी है उनके ऊपर भरोसा करके उनके ऊपर सौप करके आप काम की शुरुआद करिए कुछ भी करिए जो भी होगा उसका परिडाम अच्छा हो बुरा हो उसको कभी बुरा मत मानें उसको बस यह सोचिए कि यह जुखुआ है यह हमारे लिए बहुत ही अच्छा है बस तो इस तरीके से आप धार्मिक भी हो गए और भृवतिक्ता में भी जुड़े रह गए दोनों को बैलेंस लेकर की चलना है आप किसी एक के हो जाएंगे तो फिर क्या है कि तोड़ी सी फिर यही दिक्कत होगी तो हमेशा एक को मान करके अपने इस्ट के उफर सब कुछ सौंप करके सब काम करिए आपका मंगल ही होगा तो आज के ब्लॉग में सि